दुर्गाष्टमी कब है और दुर्गाष्टमी के दिन किन चीजों को घर में लाने से माता दुर्गा की किरपा घर पर हमेशा बनी रती है और नकरात्मक चीज दूर हो जाती है इस वर्स जब हिंदू नवर्स प्रारंब होगा तो वासंतिक नवरात्र से प्रारंब होता है वासंत रितु का नवरात्र जो है छेत महीने का नवरात्र को कहते हैं तो इस वर्स जो है वहाँ सोलह अप्रेल मंगलवार को दुर्गास्टमी ब्रत होगा अस्टमी का ब्रत जो है नवरात्री में विसेश रूप से माना जाता है अस्टमी को मा दुर्गा की विसेश पूजा अक्षना होती है तो उस दिन जदी आप अपने घर में कुछ मांगलिक वस्तुएं घर ले आते हैं तो आपके घर से नकारात्म कुर्जा स्वाप्त हो करके आपके घर में मा दुर्गा की क्रपा बरसेगी तो उस दिन दुर्गास्टमी जो इस बार मंगलवार पड़ रहा है 16 अपरेल को तो उस दिन आप शांदी का बना स्वास्तिक और शांदी का बना बरतन एवं मोर पंक हो सके तो मिट्टी का बना हुआ एक छोटा सा घर उसको आप घर में लाकर के रखें पूजा घर में दिन अस्टमी के दिन सिद्धी मंत्र का जाप करकर के पूजा करके अपने पूजा घर में रखते हैं तो उसके द्वारा आपके पूरे घर में सकारात्म गुर्जा बढ़ेगी और नकारात्म गुर्जा समाप्त होगी तो इस वर स्वासंतिक नवरात्र के दुरगास्टमी के दिन आप घर में मांगलिक वस्तुएं लाएं और अपने घर के नकार अत्म गुर्जा को श्वापत करें